सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आज के वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IT sector के बारे में। आज के दिन ओवरऑल मार्केट ने भी अच्छा परफॉर्म किया, खासकर IT sector ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया और यहाँ पे IT sector के वजह से ओवरऑल निफ्टी भी आज ऊपर रहा। तो इसी के बारे में बात करेंगे, कौन से स्टॉक्स में अच्छी तेज़ी थी, IT sector में ही बात करेंगे, कौन से स्टॉक्स में अच्छी तेज़ी थी, किसमें हमें अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है और कौन से स्टॉक में आगे क्या होने वाला है, सब कुछ बात करेंगे। वीडियो को एंड तक देखना एंड उसके पहले लाइक शेयर सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। इस वीडियो में किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन कॉल टिप मैं नहीं प्रोवाइड करता हूँ, तो इसके लिए जो है आप कॉल बिट कॉल टिप किसी का भी विश्वास मत करना यार, कॉल टिप को आपको लेना ही नहीं चाहिए वैसे तो। और इस चैनल पे भी एजुकेशनल पर्पज़ से ही वीडियोस अपलोड होती है। तो आगे बढ़ते हैं सबसे पहले स्टॉक की तरफ, L T T S three point nine three percent की तेज़ी। इसमें अगर आप देख, देखोगे तो यहाँ पे एक जोन मैंने पहले ही बनाया हुआ था जो रेजिस्टेंस था, यहाँ पे तीन बार चार बार रेजिस्टेंस आया, इसके पहले भी काफ़ी बार आ चुका है। एंड यहाँ पे अगर आप देखोगे तो एक बार यहाँ पे भी रेजिस्टेंस आया था, लेकिन आज का कैंडल काफ़ी अच्छा था, green candle plus with a very good volume आप कह सकते हो। और इस वजह से जो है यहाँ पे एक अच्छा ग्रीन कैंडल बना तो सही, लेकिन यहाँ पे ब्रेकआउट नहीं आया कुछ खास, मतलब यहाँ पे जो है ब्रेक नहीं हुआ है और थोड़ा नीचे आकर के ये क्लोज हो गया। अगर ये ब्रेक हो जाता तब तो आज बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी होती। अगर आप इसे बहुत ही जूम करके देखोगे तो आपको दिख जाएगा, हाँ यहाँ पे छोटा सा हल्का सा मतलब ब्रेकआउट आपको दिखेगा, बट यार वैसे मैं नहीं मानता हूँ, अगर मैं पर्सनली बताऊँ तो, तो मैं कल का वेट करूँगा और कल अगर इसमें ग्रीन कैंडल बनता है तो यहाँ पे एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी रहेगी। लेकिन कल अगर एक रेड कैंडल बन जाता है और स्टॉक थोड़ा नीचे आ जाता है तो मैं अगेन वेट करूँगा जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं होगा, और जैसे ही इसका ब्रेकआउट आएगा एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी जो है यहाँ पे मिलने वाली है। आगे बढ़ते हैं wipro की तरफ। wipro में जो है थ्री पॉइंट फाइव सिक्स की, फाइव सिक्स परसेंट की तेज़ी रही। wipro जो है अभी बहुत ज़्यादा फंसा हुआ है, तो wipro में कुछ ऐसा सीन है कि देखो एक रेजिस्टेंस से निकला, दूसरा रेजिस्टेंस एकदम सामने खड़ा है। भले ही ये बहुत ही वीक है, मैं नहीं कहूँगा इस पे जो है स्टॉक रुकेगा भी, शायद हो सकता है कि इसको कुछ सोचे ही ना ब्रेक करके चला जाए, क्योंकि ये एक बहुत वीक रेजिस्टेंस है, बट ये रेजिस्टेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और इसको पार करने के बाद ही मुझे लगता है स्टॉक में जो है असली तेज़ी या फिर अच्छे अच्छा MOMENTUM जो है wipro में आएगा। तो मैं वेट करूंगा, अभी फ़िलहाल मुझे कोई अपॉर्चुनिटी भी कुछ खास नहीं दिखता है और मैं वेट करूंगा, और जब स्टॉक जो है थोड़ा और मूवमेंट करेगा उसके बाद मैं कुछ करने की कोशिश करूंगा। बाकी आज के दिन का परफॉर्मेंस तो काफ़ी अच्छा रहा। एल टी I am के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे एल टी आई माइंडट्री, यहाँ पे आप देख सकते हो एल टी आई माइंडट्री में क्या हुआ था, पहले यहाँ पे ब्रेकआउट आया, उसके बाद जो है यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस था वो यहाँ पे सपोर्ट बना, दो बार सपोर्ट लिया एंड आज जो है सपोर्ट के बाद एक अच्छा MOMENTUM देखने मिला है। मतलब यहाँ पे जो है स्टॉक रिटेस्ट कर चुका है इस लेवल को, जहाँ से ब्रेकआउट हुआ था उस लेवल को रिटेस्ट किया इसने दो बार, और उसके बाद अब एक अच्छा MOMENTUM के लिए जो है मुझे लगता है स्टॉक रेडी है। इसमें भी कुछ वैसा ही है जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में ltts में दिखाया कि इसमें ब्रेकआउट तो आया है अगर आप बहुत जूम करके देखोगे, बट अगर आप थोड़ा कम जूम करोगे, नॉर्मल स्केल पे देखोगे, नॉर्मल चार्ट को नॉर्मल तरीके से देखोगे तो आपको ब्रेकआउट नज़र नहीं आएगा।
और इसी वजह से मैं बोलूँगा यहाँ पे आप एक दिन और वेट करो, कल के दिन देखो क्या होता है। अगर कल गैप अप होता है या फिर कुछ भी होता है, मैं गैप अप की बात हटा देता हूँ, कुछ भी होता है, अगर यहाँ पे ग्रीन कैंडल बनता है एंड ब्रेकआउट आता है, इसके ऊपर जो है इस कैंडल के क्लोजिंग के ऊपर क्लोजिंग, मैं हाई के ऊपर नहीं बोल रहा हूँ, सिर्फ क्लोजिंग के ऊपर क्लोजिंग मिल जाती है तो यहाँ पे भी एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी मिल सकती है एंड स्टॉक यहाँ से भी एक MOMENTUM पकड़ सकता है। तो इसमें भी इक्वली अपॉर्चुनिटी है, आपको इसको वॉच लिस्ट में रखना चाहिए। मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा हूँ। टीसीएस के बारे में एट द एंड बात करते हैं। टीसीएस भी थोड़ा सा wipro जैसा ही है, बट wipro में क्या है, ज़्यादा कंसोलिडेशन है। टीसीएस में मुझे लगता है फिर भी कुछ हद तक कम कंसोलिडेशन है wipro से खासकर। और अगर आप यहाँ पे देखोगे एक जो है रेजिस्टेंस था यहाँ पे, जो कि यहाँ पे रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ आज विथ अ नॉर्मल वॉल्यूम। मैं ऐसा नहीं कहूँगा वेरी गुड वॉल्यूम, क्योंकि आप वॉल्यूम्स अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा यार ये तो काफ़ी नॉर्मल वॉल्यूम है, और एक्चुअली ये देखो वॉल्यूम काफ़ी नॉर्मल था लेकिन ब्रेकआउट आज मिला। और इसी वजह से मैं बोलूँगा कुछ खास अपॉर्चुनिटी आज है नहीं। क्यों? क्योंकि इसके जस्ट ऊपर एक और रेजिस्टेंस का एरिया है, वो है ये एरिया। अगर ये एरिया ब्रेक होता है तो मैं उसके बाद एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि टीसीएस में भी थोड़ा बहुत MOMENTUM हमें जो है देखने मिलेगा। बाकी यहाँ पे ऑल टाइम हाई से तो ये काफ़ी नीचे है अभी भी। ऑल टाइम हाई के पहुँचने के लिए ऑल टाइम हाई तक यहाँ पे मुझे लगता है और लगभग तीन रेजिस्टेंस तो है ही। मैं एक बार चार्ट लोड करके देख लेता हूँ, कम से कम और दो तीन रेजिस्टेंस तो है। सबसे पहला रेजिस्टेंस, एक सेकंड मैं इसे थोड़ा सा और एडिट कर लूँ सही से। हाँ, तो यहाँ पे देखो सबसे पहला जो है वो यही है सामने, दूसरा ये है, और ये जो है काफ़ी अच्छा और काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, और तीसरा ऑल टाइम हाई है। तो अभी थोड़ा टाइम है, बाकी उतने दूर की बात अभी करते भी नहीं है फिलहाल के लिए। मुझे लगता है जब तक ये लेवल ब्रेक नहीं होता है यहाँ तक पहुँचना आसान होगा। ये लेवल अगर ब्रेक हो जाता है तो मुझे लगता है एक अच्छा MOMENTUM इसमें भी आ सकता है। तो ठीक है, एंड करते हैं अब वीडियो को। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। एक और बार मैं आपको बता दूं, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, प्योरली प्योरली ये वीडियो जो है वो एजुकेशनल पर्पस का है और कोई कॉल टिप मैं नहीं प्रोवाइड करता हूँ। मैं आपसे मिलता हूँ किसी और वीडियो में आ, कुछ और नए स्टॉक्स के साथ और खासकर कुछ और नए अपॉर्चुनिटीज़ के साथ। तब तक के लिए जय हिंद एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।